12.12 डायनेमो या विद्युत जनित्र। डायनेमो और इलेक्ट्रिक जनरेटर। डायनेमो एक ऐसा उपकरण है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। यह विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। इस सिद्धांत का उपयोग घरों तथा उद्योगों के लिए अत्यधिक परिमाण की विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। बनावट। पहला, आर्मेचर। इस हेतु नरम लोहे के टुकड़े पर तांबे के विद्युत रोधी तार के अनेक फेरे आयताकार कुंडली के रूप में लपेटे रहते हैं, जैसा कि चित्र 16। दूसरा, क्षेत्र चुंबक। आर्मेचर को प्रबल नाल चुंबकों के अवतल एनएस ध्रुव खंडों के मध्य रखा जाता है। विभक्त वलय दिक् परिवर्तक। R1 व R2 धातु के बने हुए वलय होते हैं, जो भीतर से धुरी से जुड़े होते हैं। कार्बन ब्रश। स्थिर चालक कार्बन बुशों B1 तथा B2 को पृथक पृथक रूप से क्रमशः वलयों R1 तथा R2 पर दबाकर रखा जाता है। कार्बन ब्रशों का संबंध धारा मापी से किया जाता है। विधि। जब दो वलयों से जुड़ी धुरी को इस प्रकार घुमाया जाए कि कुंडली की भुजा AB ऊपर तथा CD भुजा नीचे की ओर हो और कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में गति करती है तो कुंडली से गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है तथा कुंडली में भुजा AB तथा CD में फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम राइट हैंड रूल के अनुसार प्रेरित धारा बहेगी। प्रत्येक सिरे से संबंधित धारा संकलित होकर कुंडली में एक शक्तिशाली धारा का निर्माण करेगी। तब बाह्य परिपथ में धारा ब्रश B1 से B2 की ओर बहेगी। अर्धघूर्णन के पश्चात भुजा CD ऊपर की ओर तथा भुजा AB नीचे की ओर होगी। तब भुजाओं में प्रेरित विद्युत धारा DCBA के अनुदिश प्रवाहित होगी। इस प्रकार बाह्य परिपथ में धारा DCBA के अनुदिश ब्रश B1 से B2 की ओर बहती है। इस व्यवस्था के साथ धारा एक ही दिशा में बहती है। इसे दिष्ट धारा जनित्र कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त करने हेतु विभक्त वलय के स्थान पर सर्पी वलय का प्रयोग करते हैं, जिसके कारण AB भुजा का संबंध सदैव ब्रश B1 तथा CD भुजा का संबंध ब्रश B2 से बना रहता है। अतः जब धारा ABCD के अनुदिश बहती है तो बाह्य परिपथ में यह ब्रश B2 से B1 तथा जब DCBA के अनुदिश बहती है तो बाह्य परिपथ में B1 से B2 की दिशा में धारा बहती है। अतः प्रत्येक अर्धचक्र में घूर्णन के पश्चात क्रमिक रूप से इन भुजाओं के विद्युत धारा की दिशा बदल जाती है। ऐसी विद्युत धारा जो समान समय अंतराल के पश्चात अपनी दिशा में बदलाव कर लेती है, उसे प्रत्यावर्ती धारा ऑल्टरनेटिंग करंट संक्षेप में एसी कहते हैं। विद्युत उत्पन्न करने की इस युक्ति को प्रत्यावर्ती धारा जनित्र कहते हैं।
बच्चों, आप अभी डायनेमो या जनित्र के बारे में सुन रहे थे। डायनेमो या जनित्र एक ऐसा उपकरण है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आप जानते हैं यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कैसे परिवर्तित किया जाता है? जब कोई कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में घूमती है तो कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न होती है। चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन दो प्रकार से किया जा सकता है। चुंबकीय क्षेत्र में रखकर कुंडली को घुमाकर और कुंडली को स्थिर रखकर चुंबक को घुमाकर। आप अभी जो चित्र देख रहे थे उसमें चुंबक के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के बीच में कुंडली को घुमाने से कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन हुआ, जिससे विद्युत धारा उत्पन्न होती है। और हम यहाँ पर आपके सामने एक उपकरण लाए हैं जिसमें कुंडली को स्थिर रखा गया है। देखिए, ये कुंडली स्थिर है और इस डिस्क के पीछे सर्कुलर मैग्नेट्स लगे हुए हैं। हम यहाँ इन मैग्नेट्स को घुमाएंगे और देखते हैं कि किस प्रकार विद्युत धारा उत्पन्न होती है। जब हम इन मैग्नेट्स को घुमाएंगे तो यह कुंडली के ऊपर से तेजी से घूमते हैं, जिसके कारण कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होगा और विद्युत धारा उत्पन्न होगी। चलिए करके देखते हैं। ये देखिए, इसे मैं तेजी से घुमा रही हूँ। ये देखिए क्या हो रहा है, एलईडी लाइट जल रही है। ये कैसे जली? जब विद्युत धारा उत्पन्न हुई, यानी कि चुंबक को घुमाने पर यहाँ पर कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन हुआ और विद्युत धारा उत्पन्न हुई और ये एलईडी लाइट जल गई। ये जो धारा उत्पन्न हो रही है ये दिष्ट धारा है, क्योंकि कुंडली के सिरे जो हैं वो चुंबक के ध्रुव के सापेक्ष स्थिर है, यानी कि जो सिरा धनावेश दे रहा है वो सदैव धनावेश देगा और जो सिरा ऋण आवेश दे रहा है वो सदैव ऋण आवेश देगा, यानी कि यह दिष्ट धारा है। और ये जो जनित्र आप देख रहे हैं यह दिष्ट धारा जनित्र है। तो बच्चों, आपने ये देखा कि जनित्र में विद्युत धारा कैसे उत्पन्न होती है।